ये जीत जाएंगे। इन्हें लगेगा कि एक पत्रकार को जो है हमने जो है हटा दिया, रास्ते से हटा दिया। तो बस इतना ही कहूंगा कि मैं माइक कभी नहीं छोड़ूंगा, माइक और मेरा साथ जो है हमेशा रहेगा। अगर आप दूसरे किसी की माँ को रुलाते हैं तो एक दिन आपको भी रोना पड़ेगा। तो मैं सबसे विनती करना चाहूंगा सिस्टम में बैठे हुए लोगों से, आईएएस, आईपीएस, प्रशासन से, नेताओं से कि कभी भी निर्दोष किसी बेटे को फंसा के उसके माँ के आंखों में आंसू मत लाओ।
मनीष जी, नौ महीना बहुत लंबा वक्त होता है, नौ महीने तक आप जेल के अंदर थे, तो कैसा वो अंदर का अनुभव मैं जानना चाहती हूँ, ये नौ महीने कैसे आपने गुजारे, जेल में किस तरह की जिंदगी आपने व्यतीत की है?
हम्म। हम्म। अब और वह सोच सकता नहीं कि आ, हमको जो है तमिलनाडु भेज दिया गया था यहाँ से।
हम्म।
ऐसा लग रहा था कि मैंने बिहार में सबसे बड़ा अपराध कर दिया है, बिहार के मजदूरों का आवाज उठाकर। आ, और वहां पे मैं चार महीना मदुरई में, चेन्नई से साढ़े चार सौ किलोमीटर दूर मदुरई में, मदुरई सेंट्रल जेल में मैं रहा। और वहां पे बहुत सारे समस्याओं का सामना करने के बाद जो है आ, आ, मैं जो है बे, बेऊर बिहार आया। और उसके बाद से बेऊर में मुझे पांच महीना रहना पड़ा जेल में।
हम्म।
और उसके बाद से मैं पांच महीना बेऊर में काट के उसके बाद से निकला मैं। और निकलने के बाद जब बेऊर के गेट पे जब मैं निकला तो देखा कि असंख्य लोग, मतलब कि उनकी गिनती मैं नहीं कर सकता, जो साधारण परिवार के हैं, जो मध्यम वर्गीय परिवार के हैं, वो सारे लोग जो है लाइन लगा के दो दिन से इंतजार करते रहे। तो मुझे अच्छा लगा और मुझे एक नया ताकत मिला। और मैंने बेऊर जेल के गेट पे जब मैं निकला तभी मैंने प्रण किया कि कंस का शासन तो खत्म कर देना है किसी भी हाल में।
हम्म।
और बिहार में वैसे अनेकों कंस हैं जो अस्पताल में जो है बिहार के भोले भाले लोगों को मार रहे हैं, बिहार के मजदूरों को मजबूर कर रहे हैं बिहार से बाहर जाके कमाने के लिए। बहुत सारी समस्याएं हैं, उन सारे समस्याओं पे बात होगा होगा और बिहार को मिल के बदला जाएगा।
जी बिल्कुल। मनीष, यहाँ पे रोकना चाहूंगी, रिकॉर्डिंग ऑन था ना? ठीक है, यहाँ से एक बार फिर से लेते हैं। और बिल्कुल मनीष, और आप ये कहते भी हैं कि आप बिहार के को लेकर एक मोटिव के साथ काम कर रहे हैं, और जब आप जेल पहुंचे, जाहिर सी बात है, आपने अभी बताई भी कि ये नौ महीना बहुत लंबा इंतजार था, काला पानी की सजा जैसा ये इंतजार, आपने कई बार ये बातें कही है, तो ऐसे में परिवार की जाहिर सी बात है बहुत याद आई होगी, तो किस तरीके से आप मैनेज करते थे? क्या कभी परिवार की याद आती थी, मम्मी की याद आती थी, पापा की याद आती थी?
दुनिया में सबसे ताकतवर माँ होती है और मेरा ताकत जो है मेरी माँ थी। आखिरी दम तक जो है मेरा साथ नहीं छोड़ा। और मेरी माँ जो है उतनी पढ़ी लिखी नहीं है, समझिए तो पढ़ी लिखी नहीं है।
हम्म।
आ, और वो जो है दर दर की ठोकरें खाती रही, कभी किसी नेता के पास जाके गुहार लगाती थी, कभी राज्यपाल के पास, कभी राष्ट्रपति के पास, कभी प्रधानमंत्री जी के पास, आ, कभी बिहार के नेताओं के पास। कुछ लोगों ने साथ दिया, कुछ लोगों ने साथ नहीं दिया। लेकिन माँ के साथ साथ असंख्य माँ का दुआ आशीर्वाद था, जिस वजह से मैं और ताकतवर बन के उभरा और जेल मेरा नौ महीना कट पाया, वरना मेरा जेल नहीं कट पाता। और मैं निकला और उसके बाद से उसी जोश जुनून के साथ जो है आप लोगों के सामने हूँ।
आपने कहा कि आपकी माँ बहुत जगहों पर गई, राज्यपाल से उन्होंने आवेदन दिया कि मेरा बेटा सही है। बार बार वो ये कहती रही कि उसने कुछ भी गलती नहीं करी है, ये साजिशन उसे कहीं ना कहीं फंसाया गया, हालांकि अब तो आपको क्लीन चिट मिल गई है, लेकिन जाहिर सी बात है जब आप 9 महीने जेल में थे तो कई लोग आपसे मिलने भी वहां पर पहुंचते होंगे, तो जब वो मिलते होंगे तो वो आपको बताते होंगे कि बाहर जो है वो आपकी माँ किस तरीके से हर जगह ये गुहार लगाती हैं कि बस निकाल दीजिए। मतलब कई दफे हमने देखा है कि वो इंटरव्यू के दौरान रोती नजर आई थी। जाहिर सी बात है किसी का बेटा जेल में है तो माँ रोएगी ही, लेकिन आ, ये बातें जब आप सुनते थे जेल के अंदर तो उस समय क्या एहसास रहता था?
अ, अ, मतलब कि मेरी माँ जो है वो रोती थी, ये बात सत्य है, लेकिन इतना मुझे एहसास था कि मेरी माँ रोए, मेरे पिताजी रोए, मेरे भाई भाई रोए, लेकिन वो लोग रोएंगे लेकिन मुझे टूटने नहीं देंगे। और मेरी माँ ने मुझे टूटने नहीं दिया, मेरी माँ ने मुझे संभाल लिया, मेरी माँ ने मुझे बचा लिया और मेरी माँ ने जो है मुझे सलाखों के बाहर निकाल दिया। मैं एक राष्ट्रवादी हूँ और सनातन धर्मी हूँ, सनातन धर्म में पैदा हुआ हूँ, तो मुझे गर्व है इस बात का। और मुझे राष्ट्रवादी होने का, सनातन धर्मी होने का जो है मुझे सजा मिला। ऋचा, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मैंने पांच हजार वीडियो बनाया है, यूट्यूब पे मेरा वीडियो है, आप जाके देख सकते हैं और बिहार के लोग भी देख सकते हैं, देश के लोग भी देख सकते हैं।
हम्म।
जो लोग बोलते हैं कि मैं भाजपाई माइंडेड हूँ, भाजपाई माइंडेड हूँ, मैं उत्तर प्रदेश में जाके योगी आदित्यनाथ जी से मैंने सवाल किया, मैं गुजरात में मोरबी पुल गिरा तो मैंने सवाल किया, नितिन गडकरी के मंत्रालय एनएचएआई से मैं लगातार सवाल करता हूँ। मैंने पांच हजार वीडियो बनाया जब जदयू और बीजेपी की सरकार थी बिहार में, उस समय भी मैं एम्बुलेंस पे खड़ा हो के हॉस्पिटल में घुस घुस के मैंने वीडियो बनाया। उस समय मेरे ऊपर कभी किसी ने एफआईआर नहीं किया, मुझे उस समय दबाया नहीं गया, उस समय एक पत्रकार का गला नहीं घोटा गया, उस समय एक यूट्यूबर का गला नहीं घोटा गया। और जो विपक्षी पार्टी कहता है कि पक्ष जो है पत्रकारों का गला घोट रहा है, यूट्यूबरों का गला घोट रहा है, वही विपक्षी पार्टी ने साजिश करके, दो दो राज्यों की सरकारों ने साजिश करके जो है आ, मुझे जेल में डाला, मेरे ऊपर एनएसए लगाया।
हम्म।
लेकिन कमाल की बात यह है कि मदुरई हाई कोर्ट, जो मद्रास हाई कोर्ट का बेंच है, उसने एनएसए क्वेश कर दिया। और मैं फिर से कहना चाहता हूं कि पांच हजार में से चार हजार वीडियो जो है मेरा जो है वो भाजपा सरकार से सवाल करते हुए, लेकिन मुझे सजा मिला तो सिर्फ और सिर्फ ये तिलक के वजह से मुझे सजा मिला, तो ये आ, आ, राष्ट्रवादी होने के वजह से मुझे सजा मिला, तो सिर्फ और सिर्फ आ, एक फौजी का बेटा होने के वजह से मुझे सजा मिला, तो सिर्फ और सिर्फ जो है सनातन धर्मी के वजह से मुझे सजा मिला, तो सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रवादी होने के वजह से, वरना एनएसए मेरे ऊपर नहीं लगाया जाता।
हम्म। जी।
हम्म। एनएसए जब लगा तब आपकी क्या सोच रही, किस तरीके से आपने, मतलब क्योंकि जाहिर सी बात है केस हो जाना बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन एनएसए लगाना कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात हो जाती है, तो उस समय क्या विचार रहा?
ऋचा, उस समय एनएस एनएसए तो हम लोग सुने भी नहीं थे। और बिहार में आप लोगों से मैं पूछना चाहता हूं, आप लोग पत्रकारिता करते हैं और हम लोगों से अच्छे ढंग से, ज्यादा अच्छे ढंग से आप लोग पत्रकारिता करते हैं। आप बताइए कि बिहार का के लास्ट व्यक्ति पे कब एनएसए लगा था? किसी को पता हो तो बता दे। क्या बिहार का सबसे बड़ा अपराधी मैं था? सबसे बड़ा हत्यारा मैं था? शराब की तस्करी मैं करता हूं, ड्रग्स जो है रोज बिहार में आता है, उड़ता पंजाब के जगह पे आज उड़ता बिहार हो चुका है। क्या मैं वो काम करता हूं? मैं बिहार के गरीबों के लिए आवाज उठाता हूं, उन लोगों के ऊपर एनएसए क्यों नहीं लगा? पुल जो गिरा देता है, पुल जो ध्वस्त हो जाता है, हवा में उड़ा देता है पुल, ट्रेन चोरी होता है बिहार में, टावर चोरी होता है बिहार में, पुल चोरी होता है बिहार में, स्कूल चोरी होता है बिहार में, अस्पताल चोरी होता है बिहार में, और वो चोरों के ऊपर जो है एनएसए नहीं लगता है और मनीष कश्यप के ऊपर एनएसए लगा के जो है भेज दिया जाता है। तो कहीं तो कहीं गलत है। और बस आ, मेरा सच दिखाने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।
जी मनीष, आपने बहुत बेबाकी से अपनी बात रखी है और इससे पहले जब पेशी के दौरान आपको ले जाया जा रहा था तब भी आपने कई सारी बातें रखी, यहाँ तक कि आपने ये भी आरोप लगाया कि जेल के अंदर नशीले पदार्थ पहुंचाए जा रहे हैं। उसके बाद जब ने जब आपने ये बातें रखी थी तो एक्शन भी लिया गया, ये कहा गया कि कैसे पेशी के दौरान कोई भी कैदी अपनी बातें रख सकता है, इस तरीके से सरकार के खिलाफ बोल सकता है।
जेल के अंदर नहीं बोला था मैं, जेल के अंदर नहीं बोला था
हालांकि उसकी बात अभी नहीं करेंगे, बात इसकी करेंगे कि नशीली पदार्थ की जब बातें हुई उसके बाद क्या, उसके बाद भी, क्योंकि आप आरोप आपने लगाया था, तो उसके बाद भी क्या जेल में नशीले पदार्थों का सेवन किया जा रहा था या फिर कोई बदलाव हुआ आपकी बातों के बाद?
मैं जेल के बारे में नहीं बोला था, मैं जो कोर्ट में हाजत है हाजत के बारे में बोला था, जहां पे जेल से कोर्ट में प्रोड्यूस करने के दौरान कोर्ट के हाजत में लोगों को रखा जाता था, वो हाजत के बारे में बोला था।
हम्म।
मैंने जब बोला उसके बाद से मुझे नहीं लेके गया गया, तो वो हाजत का जिम्मेवारी अलग होता है, जेल की जिम्मेवारी अलग होता है।
हम्म।
जेल में मुझे हाई सिक्योरिटी में रखा गया था, किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा था, तो जेल के बारे में मुझे उतना जानकारी नहीं है।
हम्म। हम्म।
आ, न्यूज 24 का एक खबर है, आ, ये ट्विटर पे मैंने देखा, आप देखिए यहाँ पे एक फोटो है जिसमें यूपी बिहार के हिंदी भाषी तमिलनाडु में टॉयलेट साफ करते हैं।
हम्म।
इस खबर की पुष्टि मनीष कश्यप नहीं करता है, जैसे पुष्टि करता वैसे एनएसए लगा देगा लोग, ये लोग फिर से मेरे ऊपर।
हम्म।
अब बताइए,
नहीं मनीष, आपको बता दूं कि ये डीएमके के नेता हैं दयानिधि, इन्होंने इससे पहले भी बिहारियों को लेकर कुछ ना कुछ ऐसा बोला।
डीएमके के नेता नहीं, स्टालिन, एमके स्टालिन मुख्यमंत्री के भाई हैं ये,
एक बार फिर से उन्होंने कहा कि यूपी बिहार के लोग जो है तमिलनाडु में जाके जो हिंदी भाषी है वो टॉयलेट साफ कर।
टॉयलेट साफ करते हैं। तो आप बताइए बिहार के जो ये एक राजा के राजकुमार जो हैं, 1 मार्च को 2023 में जाके बर्थडे केक काटने गए थे कि टॉयलेट साफ करने गए थे, वो बताए ना।
क्या करने गए थे वो? वो टॉयलेट साफ करने गए थे कि बर्थडे केक काटने गए थे? वो बताएं, बताएं, दयानिधि मारन को जवाब दे। हम जवाब देंगे दयानिधि मारन को, हम डरेंगे नहीं। वो जानती है ना करुणानिधि का परिवार कितना बड़ा है, और इधर जी इधर जो है एक राजा और राजा का परिवार जो है, पूर्व राजा, पूर्व राजा का राजकुमार और उनका परिवार कितना बड़ा है। ये दोनों परिवार से हम अकेले टकराएंगे, हमको कोई डर नहीं है। अब बताइए ना, ये, ये इस पे जवाब काहे नहीं दे रहे हैं लोग? इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस काहे नहीं कर रहे हैं लोग? काहे नहीं दयानिधि मारन के ऊपर एनएसए लगा रहे हैं लोग, जो बिहार और यूपी के लोगों को जो है टॉयलेट साफ करने वाला बोलता है, जबकि हमारे यहाँ के ना जाने कितने जो है आईएएस आईपीएस जो है वहां पे डीजीपी बने हैं, तमिलनाडु में डीजीपी बने हैं। अब बताइए, वो राजकुमार से आप लोग सवाल पूछिए, वो राजकुमार के मुंह में माइक डालिए और पूछिए कि ये राजकुमार जी बताइए, आप टॉयलेट साफ करने गए थे एक मार्च को वहां पे तमिलनाडु में, क्या करने गए थे? और मनीष कश्यप पे एनएसए लगाए, और जब मनीष कश्यप पे एनएसए लगाए तो ऐसा जो बात बोला है उसके भी ऊपर एनएसए लगाइए, और मनीष कश्यप को मदुरई के जेल में भेज दिए, उसको पकड़ के बेऊर पटना में भेज दीजिए।
बिल्कुल मनीष, जिस तरीके से अपनी बेबाकी के साथ अपनी बात रखते हैं आप, शायद यही वजह है कि युवाओं का समर्थन आज आपके साथ है और बड़ी संख्या में भीड़ भी जो है वो बेउर जेल के बाहर बिना खाना खाए आपका स्वागत करने को तैयार थी, वो तस्वीरें भी हमने देखी थी। तो समर्थ, समर्थक जिस तरीके से आपके साथ है, जिस तरीके से आपने चाहने वाले आपके साथ है, ऐसे में आपको नहीं लगता कि आपको भी चुनाव लड़ना चाहिए?
देखिए, पत्रकारिता एक बहुत बड़ा धर्म है और उसका कर्तव्य जो है हमें निभाना है। हालांकि कभी-कभी मैं गलती कर देता हूं, मेरा जुबान फिसल जाता है, मैं हार्ड वर्ड का इस्तेमाल करता हूं, मेरे से अच्छे ढंग से आप लोग पत्रकारिता करते हैं। अगर आज मैं माइक छोड़ दिया ना, तो ये जो आ, मतलब कि बिहार को कुर्सी पे बैठ के दिमक की तरह नोच रहे हैं ना, ये जीत जाएंगे। इन्हें लगेगा कि एक पत्रकार को जो है हमने जो है हटा दिया, रास्ते से हटा दिया। तो बस इतना ही कहूंगा कि मैं माइक कभी नहीं छोड़ूंगा, माइक और मेरा साथ जो है हमेशा रहेगा, और मैं माइक के सहारे जो है ऐसे ऐसे लोगों को सबक सिखाता रहूंगा।
नहीं, पत्रकार जिस तरीके से सवाल पूछते हैं, वैसे राजनेता का भी काम सवाल पूछना भी तो है, जनता की सेवा करना भी तो है। तो आपको नहीं लगता कि अब जिस तरीके से आप बिहार के बदलाव की बात करते हैं, एक
देखिए, मैंने इसके बारे में नहीं सोचा है, मैं कल ही जेल से बाहर निकला हूं और इसके बारे में अभी भविष्य में क्या होगा क्या नहीं होगा वो मुझे नहीं पता है, लेकिन मुझे अभी वर्तमान में इतना जरूर पता है कि मैं माइक का साथ नहीं छोड़ूंगा और माइक मेरा साथ नहीं छोड़ेगा।
जी, लेकिन अगर पार्टी की तरफ से ऑफर आता है, किसी भी पार्टी की तरफ से, मैं पर्टिकुलर किसी पार्टी का नाम नहीं ले रही, तो क्या कुछ सोचेंगे आप, उस पर विचार करेंगे?
आ, कंस के पार्टी में नहीं जाऊंगा, बस इतना जान जाइए।
ये कंस कौन है आपके लिए?
आ, आप आप लोग पता कीजिए कि बिहार में कंस कौन है, बिहार के भोले भाले लोगों को जो है वो सजा कौन दे रहा है। श्री कृष्ण क्या करते थे? गैया का चारा का व्यवस्था करते थे। कंस क्या करता था? गैया का चारा खा जाता था, गाय का चारा खा जाता था, और श्री कृष्ण गाय के चारे का व्यवस्था करते थे।
नहीं, आपका इशारा तेजस्वी यादव पर तो नहीं है?
तो हम लोग श्री कृष्ण के वंशज हैं, हम लोग श्री कृष्ण के वंशज हैं, हम लोग श्री कृष्ण के रास्ते पे चलने वाले लोग हैं।
जी।
हम लोग जो है उनके दिखाए हुए रास्ते पे चलेंगे। हम लोग जो है बिहार के निर्दोष भोले भाले लोगों को जो है इंसाफ दिलाएंगे, और जो कंस है उनका हक मारेगा।
हम्म। तो इशारों इशारों में कहीं ना कहीं आप तेजस्वी यादव पर तो ये बात नहीं कह रहे।
आपको पता है मैडम, इसीलिए आप ऐसा बोल रही हैं। आ, बस मैं इतना ही कहूंगा कि आप लोग अपने अंतरात्मा से पूछिए। अगर हम लोग बिहारी हैं, बिहार में पैदा होना ही एक बहुत बड़ा संघर्ष है, और जब हम संघर्ष करके बिहार में पैदा हो गए हैं तो बिहार को बदलने की जिम्मेवारी सिर्फ मनीष कश्यप के कंधे पे नहीं है, आपके भी कंधे पे है, हम सब के कंधे पे है। तो हम लोग जो है सही को सही कहना सीख लें और गलत को गलत उसके आंखों में आके डाल के कहना सीख लें। बिहार को जिसने पिछले तैंतीस चौंतीस साल से पैंतीस साल से बर्बाद किया है, उन्नीस सौ नब्बे में बिहार की स्थिति क्या थी और दो हज़ार तेईस में बिहार की स्थिति क्या है, उसका एक आकलन कर लिया जाए, पता चल जाएगा कि इन तैंतीस चौंतीस साल में जब ग्लोबलाइजेशन हुआ, जब इंटरनेशनल कंपनियां भारत में आई तो बिहार में क्यों नहीं आए, बिहार में अपहरण क्यों एक, एक व्यवसाय बन गया, बिहार से पलायन क्यों एक व्यवसाय बन गया, इन सारे सवालों का जवाब आपको खुद मिल जाएगा।
हम्म।
और बिहार को किस कंस ने बर्बाद किया, इस सवाल का भी जवाब आपको मिल जाएगा।
हम्म। बिल्कुल मनीष, आप बहुत ही स्पष्ट तरीके से अपनी बात रखने के लिए जाने भी जाते हैं और कई दफे आपने आ, अपनी पूरी बातें जो भी आपके दिल में आपकी जुबान पे वो बातें रहती है, शायद यही वजह है कि समर्थक आपको बहुत सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। लेकिन आपसे ये भी जानना चाहूंगी कि एक सशक्त बिहारी होने के नाते आपको क्या लगता है बिहार को कोई और विकल्प की जरूरत है? कौन सी सरकार बिहार के लिए अच्छा काम करेगी?
देखिए, मैं इसके बारे में कुछ नहीं कहना चाहता हूं, बस इतना ही कहना चाहता हूं कि हम बिहार के लोग अगर सुधर गए, बारह करोड़ से ज्यादा हमारी जनसंख्या है, हम सुधर गए, हम जग गए और हमारे अंदर का शेर जग गया।
हम्म। हम्म।
बिहारी के डीएनए के ऊपर बहुत सारा चर्चा होता है, तो बिहारी के डीएनए में शेर होता है, शेर का डीएनए जो है बिहारी का डीएनए होता है। तो ये अंदर का जिस दिन शेर जग जाएगा उस दिन हमारा बिहार बदल जाएगा।
हम्म। हम्म।
और जब तक हम लोगों के अंदर का शेर नहीं जगेगा, सरकार किसी भी पार्टी की आए, बिहार नहीं बदलने वाला है। तो सबसे पहले हम बिहारियों को जगना होगा।
हम्म। मनीष, जब आप जेल गए थे उसके बाद से लगातार आपके जो समर्थक है वो काफी एक्टिव है और कहीं ना कहीं आपके लिए दुआएं मांगी जा रही थी, आपके लिए दिल खोल के बातें सोशल मीडिया पर भी की जा रही थी। ऐसे में तभी से ये अंदाजा लगाया जाने लगा था कि मनीष अब अगर जेल से बाहर निकलते हैं तो आपको मनीष कश्यप 2.0 यानी न्यू वर्जन मनीष का आपको देखने को मिलेगा। मनीष ने क्या कुछ बदलाव किया है इन 9 महीनों में?
देखिए, मैं जो पहले काम करता था वही करूंगा। बस ये नौ महीने के अंदर आ, मेरे अंदर और ताकत आ गया आ, और बहुत कुछ मैंने सीखा। अटल बिहारी वाजपेयी का मैं एक किताब पढ़ रहा था, प्रधानमंत्री बनने के बाद उनका जीवनी जो है प्रकाशित हुआ था, अटल बिहारी वाजपेयी ने खुद ही लिखा था। उस किताब में था कि सरकार के तर्कस में इतनी सारी तीरें होती हैं कि वो पत्रकारिता का और पत्रकार का जब चाहे तब गला घोट सकता है। ये मेरा कहना नहीं है, ये अटल बिहारी वाजपेयी जो इस देश के प्रधानमंत्री तीन बार बने उनका कहना है।
हम्म।
वो राष्ट्र राष्ट्र धर्म और पंचजन के संपादक थे उस समय, और उस समय उनका गला घोटा गया था, उनके पत्रकारिता का गला घोटा गया था, तो उन्होंने ये अपने आत्मकथा में लिखा है। तो जब अटल बिहारी वाजपेयी जैसे महान विभूति जब इस चीज को झेल सकते हैं तो हम लोग कौन से खेत के मूली हैं, तो हम लोगों ने भी झेला है। बस मैं सबसे विनती करना चाहता हूं कि हम लोगों का एक जाति है पत्रकार।
हम्म।
हाँ, हालांकि कुछ लोग मुझे पत्रकार नहीं मानते, यूट्यूबर मानते हैं, तो यूट्यूबर ही सही, मैं यूट्यूबर ही हूं और मुझे इस बात का गर्व है कि मैं यूट्यूबर हूं। लेकिन हम लोगों का एक जाति है, जाति जो है वो वाली जाति नहीं होनी चाहिए जो बिहार में होता है।
हम्म।
हम लोगों की एक अलग जाति है जो हम लोग बदलाव की बात करते हैं, हम लोग चीजों को दिखा के, और इसमें अगर हम पत्रकारों के साथ, हम यूट्यूबरों के साथ अगर कहीं कुछ भी गलत हो रहा है तो सबसे पहले हम सब मिलके जो है उसका साथ दे, फिर वो भाई निकल जाएगा, वो बहन निकल जाएंगी उस हालात से, तो हम लोग बैठ के जो है आपस में एक दूसरे से बातचीत कर लेंगे।
हम्म।
और यही काम मेरे साथ भी हुआ, जब मैं जेल में गया, अंदर गया, तो आप सभी ने साथ दिया, सब लोगों ने साथ दिया। हालांकि शुरू में जो है, जो खबरें जो है प्रशासन के द्वारा आता था और जो आता था वो दिखाया गया, लेकिन बाद में सबको पता चल गया कि नहीं, मनीष के साथ तो गलत हुआ है, एनएसए मनीष के ऊपर नहीं लगना चाहिए था। सबको रियलाइज हुआ और सबने साथ दिया, और उसमें आपका भी बहुत योगदान है, तो आप लोगों का मैं सदा ऋणी रहूंगा।
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं मनीष, हमने तो जो भी स्पष्टता के साथ जो भी खबरें थी बस वही दिखाई है। लेकिन आप जिस तरीके से काम करते हैं वो भी सराहनीय काम है।
हम्म।
अगर जाहिर सी बात है युवा आपके साथ हैं तो मनीष कहीं ना कहीं बदलाव की बात करते हैं, तभी वो युवा भी उनके साथ है। मनीष, हम सबकी जिंदगी में उतार चढ़ाव आता है, बहुत बड़ी बात नहीं होती है। अगर हमारे साथ तो कुछ अच्छा फेज चल रहा है तो बुरा भी आएगा, उस दौर से आप गुजर गए, बहुत अच्छी बात है कि आपने पूरी ताकत से उस दौर को हराया है। लेकिन मनीष, हम सीखते भी हैं, जाहिर सी बात है आपने कुछ सीखा भी होगा, क्या सीखा है आपने?
अ, मैंने बहुत कुछ सीखा है, अ, जैसे कि कैसे संघर्षों को हरा के जो है और बाधाओं को पार करके जो है आगे बढ़ना है। इसीलिए मैं जेल से जब निकला तो मैंने सिर्फ और सिर्फ 9 महीना संघर्ष किया था। तो मैं जेल से निकला तो मैं उस संघर्ष को देखने गया, उस संघर्ष को प्रणाम करने गया जो दशरथ मांझी ने किया था। 20 साल तक सरकार, सिस्टम और वहां के लोग आंखों पे पट्टी बांधे रहे और दशरथ मांझी जो है छेनी हथौड़ी लेके पहाड़ के सीने पे वार करते रहे और उन्होंने पहाड़ का सीना चीर के जो है रास्ता बनाया। तो मैं वहां पे गया और वहां पे सीखा मैं कि नहीं, अभी हम लोग जिंदगी में कुछ नहीं किए, अभी हम लोगों को बहुत कुछ करना है। और मैं बिहार के युवाओं को भी संदेश दिया कि चलिए, अगर आप अपने समस्याओं से हार जाएंगे उस दिन आपकी जिंदगी खत्म हो जाएगी, और समस्याओं से नहीं हारेंगे तो समझिए कि एक दिन संघर्ष के दम पे आप अपना इतिहास जरूर बना लेंगे।
हम्म।
और मेरे साथ भी वही हुआ, मैं जेल से बाहर निकला हूं और मैं डरूंगा नहीं। बस जितना कुछ सीखा हूं उस सीख के वजह से जो है मैं बिहार को और देश को बदलने का प्रयास करता रहूंगा।
मनीष, घर आप गए कि नहीं? मम्मी मम्मी से मिल लिए, अपने पूरे फैमिली से मिल लिए?
अभी आज मैं 4 बजे मैं अपनी माँ से मिलूंगा।
तो घर में तो पकवान उकवान सब बन गए ना मनीष जी?
अब जाके मिलूंगा तो देखूंगा।
मतलब पूरा पूरी व्यवस्था होगी अब तो, क्योंकि जाहिर सी बात है बहुत लंबा इंतजार 9 महीने का, जो माता, कोई भी मम्मी अगर मैं कह रही हूँ, वो 9 महीने का लंबा इंतजार करती हैं अपने बच्चों के लिए, और ये इंतजार आपकी मम्मी ने भी किया है।
मैं इस देश मैं इस देश का हर एक सिस्टम से कहूंगा, हर एक सरकार से कहूंगा कि किसी भी माँ को जो है ना परेशान मत करो। अगर उसका बेटा सही है ना तो किसी भी माँ के आंख से आंसू नहीं आना चाहिए, किसी भी माँ के आंख से आंसू नहीं आना चाहिए। अगर उसका बेटा गलत है तो उसे सजा दो, और जितना गलती किया है उतना ही सजा दो। अगर सरकार के और सिस्टम के नजर में लगता है कि मनीष कश्यप ने गलती किया था, झूठ बोला था, तो मुझे झूठ बोलने का सजा सरकार को देना चाहिए था। हालांकि मैंने झूठ नहीं बोला था, मैंने सत्य दिखाया था, लेकिन मुझे झूठ बोलने का सजा देना चाहिए था।
हम्म।
मुझे तो आतंकवादियों वाला सजा इन लोगों ने दे दिया, एनएसए मेरे ऊपर लगा दिया। मैंने कौन सा बम ब्लास्ट किया था, मैं कौन सा एके फोर्टी सेवन लेके गुजरा था, मैं कौन सा हैंड ग्रेनेड किसी के ऊपर फेंक दिया था। तो मैं बस, अगर आप दूसरे किसी की मां को रुलाते हैं तो एक दिन आपको भी रोना पड़ेगा। तो मैं सबसे विनती करना चाहूंगा सिस्टम में बैठे हुए लोगों से, आईएएस, आईपीएस, प्रशासन से, नेताओं से, कि कभी भी निर्दोष किसी बेटे को फंसा के उसके मां के आंखों में आंसू मत लाओ।